हेलो स्टूडेंट्स, आप सबका हमारे चैनल पर फिर से स्वागत है। आज हम लोग बात करेंगे admission के बारे में। admission विभिन्न कोर्सों में होता है। इसमें आज बात करेंगे VKSU के PG का जो admission हो रहा है, यहाँ पर डेट बढ़ा है उसके बारे में, और Nalanda university के द्वारा जो है, Nalanda open university जो है उसके द्वारा ऑनलाइन कार्यक्रम जो होते हैं, कई कोर्सेस हैं, उसके बारे में पूर्ण रूप से बात करेंगे। तो अभी VKSU का जो सत्र है, PG सत्र 2022, इसमें दाखिले के लिए 5 सितंबर तक आवेदन स्वीकार किए जाएंगे। जो 22 अगस्त तक निर्धारित थी वो डेट बढ़ा दिया गया है और उसका कारण है स्नातक पार्ट थर्ड 17-20 के पेंडिंग रिजल्ट जो है उसको निष्पादन करने के कारण अभी तक ठीक नहीं हो पाया था, इसलिए फिर से मौका दिया गया। जिन लोगों का ठीक हो गया है वो आवेदन कर सकें, इसके लिए डेट बढ़ाया गया है। तो PG में जो admission लेना चाहते हैं और छूट गए हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। इसके साथ जो है अब हम लोग बात करेंगे Nalanda khula Vishwavidyalaya, इसका जो है हेड ऑफिस पटना में है। इसमें admission के लिए क्या प्रोसेस है और कौन से कौन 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 से कोर्स हैं यहाँ पर, उसको हम लोग जानेंगे। और ये कोर्स आप देख लीजिए कि intermediate से लेकर के PG तक का पाठ्यक्रम यहाँ पर है, स्नातकोत्तर पाठ्यक्रम है। तो सभी कार्यक्रम आप जान लीजिए। जो भी अभी ऑनलाइन के स्ट्रगल में पीस रहे हैं, कम नंबर है, तो आपका क्या हो रहा है, Inter में admission लेना है, Bihar में कहीं भी लीजिए, OFSS website पर आपको अप्लीकेशन डालना पड़ेगा, मेरिट लिस्ट बनेगा, तो फिर आपका सिलेक्शन होने के बाद ही admission हो पाएगा। खर्च तो ज़्यादा है ही, जो भी है खर्च यहाँ भी बहुत ज़्यादा खर्च नहीं है। ये सबको हम लोग देखेंगे और समझेंगे। Inter में graduation करने के लिए कई यूनिवर्सिटियों में हर जगह सिलेक्शन का प्रोसेस आ गया है और सिलेक्शन होने के लिए कारण क्या है कि सीट उसका कुछ निर्धारित सीट है, उतना ही सीट पर admission हो सकता है। लेकिन ये khula Vishwavidyalaya जो है इसका कोई सीट फिक्स नहीं है, इसमें कितने चाहे जितने चाहें सभी लोग admission ले सकते हैं। तो इसके बारे में जानकारी के अभाव होने के कारण लोग नहीं ले पाते हैं। तो Nalanda khula Vishwavidyalaya जो university है ये एकमात्र दूरस्थ university है जो UGC distance education bureau DB से मान्यता प्राप्त है। यानी ये सरकार द्वारा इसको स्वीकृत ये मिला हुआ है कि आप इस तरह के कोर्स चला सकते हैं। विधि द्वारा स्थापित लिखा हुआ भी देखिए है, एवं दूरस्थ शिक्षा पद्धति से पाठ्यक्रम संचालित करने वाला Bihar का एकमात्र मान्यता प्राप्त Vishwavidyalaya है ये। और इसमें जो ऑनलाइन का डेट है अभी भी छूटे हुए बहुत सारे लोग हैं। 2 महीने का admission डेट चल रहा है, 29/7 से शुरू हुआ है, यानी 29 जुलाई से, और 30/9 यानी 30 सितंबर तक ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जाएंगे।
सभी लोग यहाँ पर admission चाहें ले सकते हैं। अगर आपने कहीं university में, कॉलेज में admission ले लिया है तो ठीक है, आप वहीं पर पढ़िए, लेकिन अगर आपको लग रहा है कि मेरा वहाँ पर सिलेक्शन नहीं होगा तो आप इस university का सहारा ले सकते हैं। जैसे कि अभी वीर कुंवर सिंह university में पार्ट वन में admission के लिए फर्स्ट मेरिट लिस्ट आया है, फिर सेकंड आएगा, थर्ड आएगा। कुछ लोग admission ले पाएंगे और कुछ लोग छूट भी जाएंगे। तो छूट जा जो जाते हैं उनका साल बर्बाद हो जाता है, वो उसी आशय में पड़े रहते हैं। तो ऐसा नहीं करना है, एक साल बर्बाद नहीं करना है, आपको आगे पढ़ाई करने के लिए यहाँ पर सुविधा मिलती है। इसका एग्ज़ाम भी पटना में होता है और पूरी तरह से पारदर्शिता के साथ होता है। आपको पढ़ करके जितना अच्छा से लिख पाएंगे उतना अच्छा नंबर मिलेगा। तो कौन-कौन से कार्यक्रम हैं इसको देख लेते हैं। स्नातकोत्तर जो पाठ्यक्रम है यानी PG लेवल का, इसमें देखिए एक नंबर में दिया है क स्नातकोत्तर कला यानी एम ए आर्ट्स हो गया, अर्थशास्त्र, शिक्षा, एनवायरमेंटल साइंस, भूगोल, हिंदी, इतिहास, मनोविज्ञान, राजनीति विज्ञान, लोक प्रशासन, उर्दू, ग्रामीण विकास, संस्कृत, समाजशास्त्र, गृह विज्ञान, डिजास्टर मैनेजमेंट, ये पंद्रह कोर्सेस हैं जिसमें एम ए किया जाता है। फिर स्नातकोत्तर वाणिज्य है यानी एम कॉम कराया जाता है। स्नातकोत्तर विज्ञान है एम एस सी, इसमें वनस्पति विज्ञान, भूगोल, गणित, भौतिक विज्ञान, जंतु विज्ञान, रसायन शास्त्र, इन्वायरमेंटल साइंस, गृह विज्ञान, डिजास्टर मैनेजमेंट, ये एम एस सी और एम ए और एम कॉम तीन तरह के मास्टर लेवल के कोर्स हुए, जिसका फ़ी है प्रति वर्ष चवालीस सौ रुपया। बहुत ज़्यादा नहीं है क्योंकि लगभग जो है यहाँ भी खर्च हो ही जाता है। फिर घ में है मास कम्युनिकेशन एंड जर्नलिज्म, ये भी इसमें फ़ी तो पाँच हज़ार है लेकिन ये भी वही उसी लेवल का है। M C A master level का कोर्स है, इसमें बारह हज़ार रुपया लग रहा है। पुस्तकालय एवं सूचना विज्ञान एमलिस बोलते हैं, बीलिस करने के बाद एमलिस लोग करते हैं, संतानवे सौ लग रहा है। स्नातकोत्तर डिप्लोमा पाठ्यक्रम भी कुछ होते हैं, पचपन सौ रुपया करके है। यहाँ पर कई कोर्सेस हैं, मार्केटिंग मैनेजमेंट, फाइनेंशियल मैनेजमेंट, यौगिक स्टडीज, पत्रकारिता एवं जनसंचार, information and public relations, Hindi English translation, ये सारे कोर्स हैं। और human resource management H R M, तो ये सब कोर्स का अलग अलग फ़ी है, यहाँ पर सारा स्पष्ट दिया हुआ है। फिर नीचे चलते हैं स्नातक पाठ्यक्रम, graduation में admission के लिए फिर बीए और बीकॉम और बीएससी का कौन कौन सा कोर्स है, तो जितना जितना यहाँ लिस्ट में दिया है उसी लिस्ट में admission होगा, ये जान लीजिएगा। तो कला में यानी बीए ऑनर्स कौन कौन से कर सकते हैं, तो इतिहास, राजनीति विज्ञान, अर्थशास्त्र, हिंदी, समाजशास्त्र, शिक्षा, पर्यटन, सोशल वर्क, मनोविज्ञान, गृह विज्ञान, भूगोल, लोक प्रशासन, जर्नलिज्म एंड मास कम्युनिकेशन, योग, उर्दू, इस सबसे आप बीए कर सकते हैं।
साइंस से बीएससी कौन कौन कर सकते हैं? तो वनस्पति विज्ञान, रसायन विज्ञान, गणित, भौतिक विज्ञान, जंतु विज्ञान, भूगोल, गृह विज्ञान, योग, इस, इससे आप साइंस कर सकते हैं। वाणिज्य यानी बीकॉम कर सकते हैं। फिर बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन से कोर्स है बीबीए, कंप्यूटर एप्लीकेशन के संबंध में कोर्स है बीसीए, पुस्तकालय एवं सूचना विज्ञान के लिए बिलिस है। सबका फी भी दिया हुआ है। देख रहे हैं यहाँ पे बीए का कोर्स कितना है, बीए बीएससी बीकॉम का मात्र चौबीस सौ। हमारे यहाँ university में admission लेंगे तो तीन हज़ार के आसपास पड़ता है प्राइवेट कॉलेज में, कंस्टिट्यूएंट कॉलेज में थोड़ा कम लगता है, डेढ़ हज़ार के आसपास। लेकिन ये तो दोनों के बीच का है, महंगा ही नहीं है ये, आराम से कोई भी इसको पढ़ सकता है। हाँ, लड़के पढ़ने वाले होने चाहिए। फिर intermediate है, intermediate में कला, विज्ञान, वाणिज्य दो भी जो भी हैं विद्यार्थी, दो हज़ार रुपया फ़ी है। आप Inter आराम से यहाँ से कर सकते हैं दो हज़ार फ़ी के रूप में। दो हज़ार एक साल का, दो हज़ार एक साल का, चार हज़ार में आपका कोर्स कंप्लीट। फिर है Certificate course, एक साल का Certificate course होता है, नौ माह का यहाँ पर लिखा हुआ है। ये भी कई तरह के कोर्स है, सोलह सौ पचास रुपया मात्र लग रहा है। ये स्पेशलिस्ट बनने के लिए ये सारे कोर्स हैं। इसमें आपको कई तरह के कोर्स यहाँ पर जानकारी के रूप में सामने रखा गया है, इससे आपको उसका, उसके बारे में इंफॉर्मेशन मिल जाएगा। नामांकन से संबंधित परामर्श हेतु संपर्क सूत्र यहाँ दिया गया है। इससे संपर्क करके कुछ समस्या हो तो आप उस समस्या का समाधान पा सकते हैं। मेल है, मोबाइल नंबर है और वेबसाइट का भी दिया हुआ है, Nalanda open university dot com या W W W dot N O U dot A C dot in. तो इसमें ससमय नामांकन होता है, ससमय परीक्षा होता है एवं ससमय परीक्षा फल का प्रकाशन भी होता है। यही इस Vishwavidyalaya की पहचान है। यहाँ पर डिले नहीं होता है, एकदम सब टाइम टू टाइम होता है, कभी भी रिजल्ट पेंडिंग वगैरह नहीं होता है। तो ऊपर वर्णित पाठ्यक्रमों में नामांकन मात्र ऑनलाइन विधि से ही होता है। आपको साइबर कैफ़े में कंप्यूटर पर या मोबाइल से Online Admission लेना है। दिनांक उनतीस सात से तीस नौ के बीच लिया जाएगा admission. विद्यार्थी नामांकन लेने के लिए क्या करेंगे? khula Vishwavidyalaya के अधिकृत वेबसाइट जो है Nalanda open university dot com अथवा N O U dot A C dot in पर दिए गए लिंक का ही उपयोग करेंगे। यानी admission लेना है तो इसी लिंक से आप admission लेंगे, तभी आपका सही पोर्टल पर admission होगा। इसके इतर कोई अन्य वेबसाइट अथवा लिंक के माध्यम से लिए गए नामांकन पर Vishwavidyalaya जिम्मेदार नहीं होगा। इसके अलावा और कई फर्जी वेबसाइट बना हुआ होगा तो उस पर आप चले गए और डिटेल्स भर दिए तो admission होगा कि नहीं होगा उसकी कोई गारंटी नहीं है। इसके लिए ये university जिम्मेदार नहीं होगा, इसलिए इसी वेबसाइट पर जाकर के admission लें। विद्यार्थीगण Nalanda khula Vishwavidyalaya के वेबसाइट पर दिए गए आवश्यक निर्देशों को अक्षरशः अनुपालन करते हुए ऑनलाइन नामांकन फॉर्म भरेंगे। जो भी वहाँ पर निर्देश दिया गया है उसका पालन करना है, उसको समझ लेना है पहले, तथा उसी माध्यम के अंतर्गत ऑनलाइन भुगतान सुनिश्चित करेंगे और जो फ़ी दिया गया है वो ऑनलाइन फ़ी आप जमा कर दीजिए। डायरेक्ट अकाउंट में चला जाता है, debit card, credit card, UPI सबसे चला जाता है अभी पेमेंट। अब बैंक ड्राफ्ट या एसबीआई कलेक्ट के माध्यम से भुगतान स्वीकार्य नहीं होगा। अब डीडी उडी बनाने की ज़रूरत नहीं है, बहुत समस्या होता था उसमें। विद्यार्थीगण नामांकन स्वीकृत होने के पश्चात जब आपका नामांकन कंप्लीट हो जाएगा, पेमेंट वगैरह कर देंगे आप, तो उसकी सूचना ईमेल और एसएमएस के माध्यम से आपको दी जाएगी। जब आप वहाँ पर लॉगिन करेंगे तो आप रजिस्ट्रेशन करेंगे तो मोबाइल नंबर, ईमेल वगैरह तो डालेंगे ही, तो वो रजिस्टर्ड ईमेल जो होगा और रजिस्टर्ड मेल के साथ मोबाइल नंबर, उस पर आपको मैसेज के द्वारा सूचना मिलेगी कि आपका admission हो गया है। स्टूडेंट लॉगिन के माध्यम से registration slip cum admit card एवं फ़ी रिसिप्ट का प्रिंट आउट निकाल कर अपने पास रख लें। अब विद्यार्थियों को कहा जाता है कि आप भविष्य के लिए स्टूडेंट लॉगिन में लॉगिन कर लें और वहाँ पर आप जो एडमिट कार्ड है, registration slip cum admit card, यानी रजिस्ट्रेशन का भी स्लिप काम करेगा वो और एडमिट कार्ड भी वो होगा आपका, वो लोड कर लीजिए, प्रिंट कर लीजिए और उसको लेमिनेट करके रख लीजिए। फिर रिसिप्ट का भी प्रिंट आउट निकाल लीजिए। उल्लेखनीय है कि प्रपत्रों के ऑनलाइन सत्यापन के उपरांत ही नामांकन की स्वीकृति प्रदान की जाएगी। तो जैसे ही आप ऑनलाइन फॉर्म भरेंगे, अप्लाई करेंगे, तो तुरंत कंफर्म नहीं होता है, क्योंकि उसके साथ जो अटैच डॉक्यूमेंट है, जैसे कि आप Inter में admission ले रहे हैं तो मैट्रिक का डॉक्यूमेंट आप लगाएंगे, बीए में admission ले रहे हैं तो Inter का डॉक्यूमेंट्स लगाएंगे ना कि Inter पास हैं हम। एमए में admission लगाएंगे तो आप बीए का admission admission नहीं करना है, एमए में जाने के लिए बीए पास होना आवश्यक है, तो बीए पार्ट थर्ड का रिजल्ट तो आपको दिखाना होगा। तो ये सब उसके साथ अटैच डॉक्यूमेंट है, उसका जांच होगा, वो अपने स्तर पर university करती है जांच। तो वो जब देख लेंगे कि university के द्वारा जो दिया गया है वो सब सही है, विद्यार्थी ने जो दिया है डाटा वो सब सही है, चाहे वो university से वेरीफाई कराए या जैसे भी कराए, जब वो स्पष्ट रूप से जान जाएंगे कि विद्यार्थी के द्वारा दी गई डाटा सही है तो आपके नामांकन को स्वीकृति प्रदान कर दी जाएगी। इसलिए विद्यार्थी को कहा गया है कि अपना मूल अंक पत्र का ओरिजिनल से स्कैन किया हुआ डॉक्यूमेंट ही अपलोड करेंगे। तो चूँकि आप दिखा तो नहीं रहे हैं, अपलोड कर रहे हैं स्कैन करके, तो स्कैन फ़ोटो कॉपी से स्कैन मत करवाइएगा, क्योंकि फ़ोटो कॉपी में जो कॉपी है उसमें आपको ब्लर्ड होगा, थोड़ा सा धुंधला आएगा। इसलिए ओरिजिनल डॉक्यूमेंट को स्कैन करिएगा तो स्पष्ट उसमें कोड वगैरह जो भी है वो इस, इस उसका स्ट्रक्चर पूरा स्कैन होगा, तो लगेगा कि ये ओरिजिनल ही है, कलर्ड स्कैन होता है तो सब कुछ वो साफ साफ दिखेगा।
जिरॉक्स से स्कैन किया हुआ डॉक्यूमेंट मान्य नहीं होगा, कैंसिल कर दिया जाएगा, तब फिर जिरॉक्स से नहीं करना है। नामांकन स्वीकृति एवं अन्य सूचनाएँ मोबाइल एवं ईमेल के द्वारा ही दी जाएगी, किसी को कुछ आने जाने की ज़रूरत नहीं है यहाँ पर। इसलिए यह आवश्यक है कि विद्यार्थीगण पहली बार रजिस्टर्ड करते समय सिर्फ अपना ही मोबाइल नंबर एवं ईमेल आईडी का इस्तेमाल करें। ये नहीं कि साइबर कैफ़े वाले को दिए, दुकानदार को दिए और वो अपना ईमेल कर दे। विद्यार्थी को अप, विद्यार्थी का ईमेल वहाँ पर यूज होगा, विद्यार्थी का मोबाइल नंबर यूज होगा, तब उसको फ़ायदा होगा। कृपया इसे गंभीरता से लें, ये बहुत सीरियसनेस बात है कि विद्यार्थी अपना डाटा भरे, अन्यथा विश्वविद्यालय द्वारा उपलब्ध कराई जाने वाली उपयोगी सूचनाओं से आप वंचित हो सकते हैं। हो सकता है कि जो सूचना आपको मिले आपको टाइम पर ना मिले तो आपको फिर दिक्कत होगा। प्रपत्रों की कमी या जाली प्रपत्र अपलोड किए जाने की स्थिति में नामांकन तत्काल ही रद्द कर दिया जाएगा और नामांकन राशि स्वतः जब्त हो जाएगी, हो जाएगा। यानी आप अगर कोई फर्जी सर्टिफिकेट लगा करके कोई कोर्स करना चाहते हैं तो या कोई डॉक्यूमेंट्स जो चाहिए वो नहीं दिए रहेंगे तो आपका नामांकन कैंसिल हो जाएगा और जो पैसा आप दिए हैं वो पैसा भी जब्त हो जाएगा, लौटेगा नहीं। इसलिए एक बार में पहले सब कुछ डिटेल्स आप भर दें, सारा डॉक्यूमेंट्स कलेक्ट कर लें, अपलोड कर लें, तब पेमेंट करें। इस पूरी प्रक्रिया में किसी भी स्तर पर गलती के लिए सीधे तौर पर आप जिम्मेदार होंगे, क्योंकि जिम्मेदारी आपकी है, क्योंकि आप ही ऑनलाइन फीडिंग कर रहे हैं, सारा फॉर्म भर रहे हैं। विश्वविद्यालय के अध्ययन केंद्र जिला मुख्यालयों, केंद्र अनुमंडल मुख्यालयों के अंगीभूत महाविद्यालयों तथा प्रखंड स्तर पर चुने हुए प्लस टू स्तरीय विद्यालयों में अवस्थित है। Nalanda के जहाँ जहाँ अध्ययन केंद्र है ये सब का डिटेल्स दिया गया है, जिला में सरकारी कॉलेज में ये सब रहता है, जिसकी सूची प्रोस्पेक्टस एवं वेबसाइट पर देखी जा सकती है। तो इसका लिस्ट जो है आप देख सकते हैं कि आपके नज़दीकी क्षेत्र में कहाँ पर Nalanda open university का अध्ययन केंद्र है, स्टडी सेंटर है। तो ये कॉलेज में होता है, आप वहाँ पर पता कर सकते हैं और पता करके आप admission के बारे में जानकारी ले सकते हैं। ऐसे admission तो सारा कुछ ऑनलाइन ही होना है, तो आपको कॉलेज जाने की भी आवश्यकता नहीं है। पहले आप स्टडी सेंटर का पता करने की ज़रूरत नहीं है आपको। admission लेने के लिए आपको सारा डॉक्यूमेंट्स प्रिपेयर करना है, Online Admission लेना है और जब लेंगे आप अपना घर देखेंगे कहाँ पर है तो उसके आसपास आपको सेंटर भी वहाँ पर मिल जाएगा। सभी पाठ्यक्रमों के नामांकन शुल्क में महिलाओं के लिए 25% छूट की व्यवस्था है। ये जो यहाँ पर आपको जो दिख रहा है रेट, ये जनरल रेट है, इसमें भी पच्चीस परसेंट छूट है अगर कैंडिडेट महिला होगी तो। तो सोच लीजिए कि कितना सस्ता ये कोर्स है और हमारा Bihar सरकार इसको कोर्स को चला रहा है, प्रोवाइड कर रहा है सभी बच्चों को। इसमें अमीर गरीब कुछ नहीं देखा जाता है।
तो ये सूचना थी अभी open admission के लिए जो लिंक खुला हुआ है अगले महीने तक तीस तक है, यानी लगभग एक महीने के आसपास समय बचा है। आप आराम से सोच विचार लीजिए। अभी इस university के चक्कर में, Bihar बोर्ड के चक्कर में भी पढ़ सकते हैं। कुछ दिन तक देख लीजिए, आपका सिलेक्शन हो जाता है यहाँ रेगुलर बोर्ड में तो आप फिर पढ़ाई करिएगा। अगर नहीं होता है तो इस open university का फ़ायदा आप ले सकते हैं, इसमें admission करा सकते हैं। तो इसी जानकारी के साथ आप सबको बाय बाय, मिलते हैं फिर अन्य कुछ जानकारी के साथ कुछ दूसरे वीडियो में। धन्यवाद।